दोस्तों, आज आप सुनेंगे शर्लॉक होम्स सीरीज की अगली कहानी बॉसकोम्ब वैली मिस्ट्री हिंदी में। एक सुबह मैं और मेरी पत्नी नाश्ता कर रहे थे, तभी नौकरानी एक टेलीग्राम लेकर आई। ये टेलीग्राम शर्लॉक होम्स ने भेजा था और उसमें लिखा था, क्या तुम मुझे दो दिनों के लिए वक्त दे सकते हो? मुझे पश्चिमी इंग्लैंड से अभी अभी तार आया है बॉसकॉम घाटी की ट्रेजेडी के सिलसिले में। मुझे खुशी होगी अगर तुम मेरे साथ वहां चलो। वहां की हवा और नज़ारे खूबसूरत हैं। सवा ग्यारह तक पैडिंगटन पहुंच जाना। मेरी पत्नी ने मुझे देखकर पूछा, क्या कहते हो, क्या तुम जाओगे? ना जाना एहसान फरामोशी होगी, लेकिन अगर मुझे जाना है तो मुझे फौरन अपना सामान पैक करना होगा क्योंकि मेरे पास सिर्फ आधा घंटा है। अफगानिस्तान की अपनी कैंप की ज़िंदगी से मैंने किसी भी यात्रा के लिए फ़ौरन तैयार हो जाना सीखा था। मेरी ज़रूरतें कम और सामान्य थीं, जिससे आधे घंटे से भी कम समय में मैं तैयार होकर पैडिंगटन स्टेशन की ओर जा रहा था। वहां शर्लॉक बेसब्री से मेरा इंतजार कर रहा था। मुझे देखते ही वो बोला, तुमने आकर बहुत अच्छा किया वॉटसन। तुम कोने की ये दो सीटें बचा कर रखो, मैं तब तक टिकट लेकर आता हूँ। उस पूरे डिब्बे में बस हम दोनों ही थे और उसके अलावा था कागज़ों का वो भारी पुलिंदा जो होम्स अपने साथ लाया था। वो इन कागज़ों के बीच में कुछ ढूंढता और पढ़ता रहा और बीच बीच में कुछ नोट बनाता रहा। कभी कभी ध्यान में डूब जाता। इसी तरह करते करते हमने रीडिंग पार कर लिया। फिर उसने सारे कागज़ों का गोला बनाया और उन्हें ऊपर फेंक दिया। फिर उसने मुझसे पूछा, क्या तुमने इस केस के बारे में कुछ सुना है? एक शब्द भी नहीं। मैंने कुछ दिनों से अखबार नहीं देखा, मैंने कहा। लंदन की प्रेस ने सारा किस्सा नहीं बताया है। मैं सारे अखबार पढ़कर छांट रहा था कि मेरी जानकारी से कोई भी बात छूटी न रह जाए। मुझे जो समझ में आया है वो ये है कि ये उन मामूली केसों में से है जो बहुत मुश्किल साबित होते हैं। ये कैसी अजीब सी बात है होम्स? है तो अजीब, लेकिन यही गहरा सच है। अगर कोई केस अपने आप में अनूठा हो तो उसका कोई ना कोई सुराग मिल ही जाता है। अपराध जितना ही आम और साधारण होता है, उसे सुलझाना उतना ही मुश्किल होता है। लेकिन इस मामले में इन लोगों ने मारे गए व्यक्ति के बेटे पर गंभीर आरोप लगाया है। तो ये हत्या का मामला है? मैंने पूछा। अंदाज तो यही लगाया जा रहा है। मैं किसी भी बात को तब तक नहीं मानूंगा जब तक मैं खुद उसकी छानबीन ना कर लूं। जितना भी मैंने अब तक इस केस के बारे में जाना है वो मैं तुम्हें बताता हूं। बॉसकोम्ब वैली हेयरफोर्डशायर के रॉस से ज्यादा दूर नहीं है। यहाँ का सबसे बड़ा जमींदार मिस्टर जॉन टर्नर है, जिसने ऑस्ट्रेलिया में अपनी दौलत कमाई और कुछ साल पहले लौट आया। उसने ऑस्ट्रेलिया के अपने पुराने दोस्त चार्ल्स मैकार्थी को हैथरली का खेत दे दिया। ये दोनों आपस में एक दूसरे को जानते थे, इसलिए जाहिर है एक दूसरे के पास ही रहना चाहते थे। टर्नर इन दोनों में ज्यादा अमीर था, इसलिए मैकार्थी उसका किराएदार बन गया। फिर भी दोनों के बीच बराबरी के रिश्ते बने रहे।
मैकार्थी का एक बेटा था, अठारह साल का, और टर्नर की एक बेटी थी, लगभग इसी उम्र की, लेकिन दोनों की ही पत्नियों का स्वर्गवास हो चुका था। वे दोनों ही अपने पड़ोस में रहने वाले अंग्रेज परिवारों को नजरअंदाज करते हुए एकाकी जीवन बिता रहे थे। लेकिन दोनों मैकार्थी बाप बेटे को खेलों का शौक था। वे पड़ोस में होने वाली रेसों में अक्सर भाग लेते थे। मैकार्थी ने दो नौकर रखे थे, एक आदमी और एक लड़की। टर्नर के पास करीब आधा दर्जन नौकर थे। इन परिवारों के बारे में मुझे बस इतनी ही जानकारी मिल सकी है। अब किस्सा सुनो। तीन जून को, यानी पिछले सोमवार को, मैकार्थी दोपहर तीन बजे के करीब हैथरली के घर से निकला और बॉस्कॉम्ब पूल जा पहुंचा, जो बॉस्कॉम्ब घाटी से नीचे गिरने वाले झरने से बना एक छोटा सा तालाब है। सवेरे वो अपने नौकर के साथ रॉस गया था। वहां उसने कहा कि वो जल्दी में है क्योंकि तीन बजे उसको एक आदमी से जरूरी मुलाकात करनी है। उस मुलाकात से वो जिंदा वापस नहीं लौटा। हैथरली फार्म हाउस से बॉस्कॉम्ब पूल करीब आधा किलोमीटर की दूरी पर है और इस रास्ते से गुजरते हुए उसे दो लोगों ने देखा था। एक तो एक बूढ़ी औरत थी जिसका नाम अखबार में नहीं दिया गया है, और दूसरा था विलियम क्राउडर नाम का गेम कीपर जो मिस्टर टर्नर के लिए काम करता था। दोनों ने गवाही दी है कि मैकार्थी उस समय अकेला था। गेम कीपर ने बताया है कि मैकार्थी के वहां से गुजरने के कुछ मिनटों के अंदर उसने उसके बेटे जेम्स मैकार्थी को भी उसी रास्ते पर बगल में बंदूक दबाए जाते देखा था। जहां तक वो समझ पाया है, उसे उस समय पिता भी दिखाई पड़ रहा था और बेटा उसके पीछे जा रहा था। उस समय उसने इस बात पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया। शाम को उसे हादसा घटने की बात पता चली। दोनों मैकार्थी उस समय के बाद भी देखे गए जब विलियम क्राउडर यानी गेम कीपर की आंखों से ओझल हो चुके थे। बॉस्कॉम्ब पूल एक गोल घने जंगल के बीच में है। चौदह साल की एक लड़की जिसका नाम है पेशेंस मोरान, जो बॉस्कॉम्ब घाटी एस्टेट के लॉज कीपर की बेटी है, इन्हीं में से एक जंगल में फूल चुनने गई थी। उसने बताया है कि जब वो वहां थी तब उसने देखा था कि जंगल के सिरे पर और तालाब के पास मिस्टर मैकार्थी और उसका बेटा खड़े थे। ऐसा लग रहा था कि उनके बीच हाथापाई हो रही है। उसने बड़े मिस्टर मैकार्थी को अपने बेटे से कड़े शब्दों में बोलते सुना और उसने देखा कि बेटे ने कुछ इस तरह हाथ उठाया मानो अपने पिता को मारने वाला हो। उनकी इस लड़ाई से वो इतना डर गई कि वहां से भाग गई। घर पहुंचने पर उसने अपनी माँ को बताया कि वो तालाब पर मैकार्थी पिता और पुत्र दोनों को लड़ते छोड़कर आई है और उसे डर लग रहा है कि वे दोनों एक दूसरे को मारेंगे। उसने अपनी माँ को अभी ये बात बताई ही थी कि उसने देखा छोटा मैकार्थी दौड़ता हुआ लॉज पर आया और बोला कि उसने जंगल में अपने पिता को मरा हुआ देखा है और वो लॉज कीपर की मदद लेने आया है। वो बहुत ही घबराया हुआ था और उस समय उसके पास ना तो बंदूक थी और ना ही हैट। उसके दाएं हाथ और आस्तीन पर ताजे खून के धब्बे थे।
उसके पीछे जाने पर उन्होंने देखा कि उसके बाप का शरीर तालाब के किनारे घास पर पड़ा है। सिर पर बार बार किसी भारी चीज से वार किया गया था। जख्म ऐसे थे मानो बेटे ने अपनी उसी बंदूक से मारा हो जो लाश से कुछ दूर ही घास पर पड़ी थी। इन हालातों में युवक को तुरंत हिरासत में ले लिया गया और मंगलवार को हुई पूछताछ में फैसला दे दिया गया कि ये काम किसी सनक के चलते किया गया था। बुधवार को उसे रॉस में मैजिस्ट्रेट के सामने पेश किया गया और अब उसके ऊपर मुकदमा चल रहा है। इससे ज्यादा आसान केस तो मैंने आज तक नहीं देखा, मैंने कहा। अपराधी सामने है, घटना के सबूत और गवाह सब इसी तरफ इशारा कर रहे हैं, फिर समस्या क्या है? घटनास्थल के सबूत बड़े पेचीदा होते हैं मेरे दोस्त। वो पहले एक और इशारा कर रहे होते हैं, पर अगर तुम दूसरे नजरिए से देखो तो दूसरी कहानी कहने लगते हैं। फिर भी ये मानना पड़ेगा कि युवक के खिलाफ केस काफी गंभीर है। ये भी हो सकता है कि वो वाकई अपराधी हो। उस इलाके में कई लोग हैं और उनमें पड़ोस के जमींदार की बेटी मिस टर्नर भी है, जो युवक को बेगुनाह मानते हैं और जिन्होंने यही साबित करने के लिए लेस्ट्रेड को चुना है। वही लेस्ट्रेड जो स्कॉटलैंड यार्ड में काम करता है। वो थोड़ा उलझन में पड़ गया है और हार कर उसने ये केस मुझे सौंप दिया है। यही वजह है कि दो अधेड़ उम्र के लोग 80 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पश्चिम की ओर जा रहे हैं, जबकि इस समय उन्हें आराम से घर पर बैठकर नाश्ता करते होना चाहिए था। मुझे तो लग रहा है कि तथ्य इतने साफ हैं कि इस केस से तुम्हें और कुछ मिल नहीं पाएगा, मैंने कहा। जो साफ दिखाई देता है उससे ज्यादा छलावा और कहीं नहीं होता, हंसते हुए उसने कहा। इसके अलावा हो सकता है कि हमको कुछ नए साफ सबूत मिल जाएं जो लेस्ट्रेड को ना दिख पाए हों। तुम मुझे अच्छी तरह जानते हो, इसलिए ये तो नहीं सोचोगे कि मैं डींग हाँक रहा हूं कि मैं इस तरीके से लेस्ट्रेड की बात को स्वीकार या अस्वीकार करूंगा जो वो समझ भी नहीं सकता। अब पहला उदाहरण ही लो। मैं साफ देख रहा हूं कि तुम्हारे बेडरूम में खिड़की दाईं तरफ है, पर मुझे शक है कि मिस्टर लेस्ट्रेड की नज़र में ये जाहिर सी बात आती है या नहीं। तुम्हें कैसे मालूम? मेरे प्यारे दोस्त, मैं तुम्हें अच्छी तरह जानता हूँ। मैं जानता हूँ कि फौजी साफ सफाई तुम्हारे अंदर कूट कूट कर भरी है। तुम रोज सवेरे शेव करते हो और इस मौसम में तुम सूरज की रोशनी में शेव करते हो, लेकिन क्योंकि बाईं तरफ जाते जाते तुम्हारी शेविंग कमजोर पड़ती जाती है और जबड़े तक पहुंचते पहुंचते तो काफी बेतरतीब हो जाती है, तो उससे ये बात साफ है कि इस तरफ रोशनी दूसरी तरफ की रोशनी से कम होती है। मैं सोच भी नहीं सकता कि तुम्हारी जैसी आदतों वाला कोई शख्स दोनों तरफ एक सी रोशनी होने पर भी ऐसी शेव करेगा। मैं गौर करने और नतीजे पर पहुंचने का एक छोटा सा उदाहरण दे रहा हूं। यहाँ मेरी काबिलियत सामने आती है और ये संभव है कि हमारे सामने आए मामले में इस बात से हमें कुछ मदद मिल सके। पूछताछ के दौरान एक दो छोटे मुद्दे सामने आए थे और उन पर ध्यान देना जरूरी है।
और वे छोटे मुद्दे क्या हैं? ऐसा लगता है कि उसको फ़ौरन हिरासत में नहीं लिया गया था, लेकिन हैथरली फार्म लौटने के बाद लिया गया था। जब इंस्पेक्टर या कांस्टेबल ने बताया कि वो हिरासत में है, उसने कहा कि उसे ये सुनकर ताज्जुब नहीं हो रहा और ये उसके कर्मों का फल है। उसकी इस बात से ज़ाहिर है, ज्यूरी के मन में उठी किसी भी तरह की शंका दूर हो गई होगी। वो उसका कबूलनामा था, मैंने कहा, क्योंकि इसके बाद उसने कहा था कि वही अपराधी है। सारे घटनाक्रम के बाद उसका इस बात को कबूलना ही तो असली शक पैदा कर रहा है। इस समय छाए काले बादलों के बीच मुझे उम्मीद की यही एक किरण दिखाई दे रही है। वो कितना भी मासूम क्यों ना हो, इतना पागल नहीं हो सकता कि ये ना देख सके कि परिस्थितियाँ उसके एकदम खिलाफ हैं। अगर वो अपने को बंदी बनाए जाने पर हैरानी दिखाता या नाराज़ होता तो मुझे उस पर शक होता, क्योंकि इन हालातों में आश्चर्य दिखाना या मासूम दिखाई देना स्वाभाविक नहीं होता। लेकिन एक खुराफाती आदमी को यही सबसे अच्छा तरीका नज़र आता। उसका हालातों को साफ़ गोई से स्वीकार कर लेना दिखाता है कि या तो वो निर्दोष है या फिर बहुत ही ज़्यादा अड़ियल। उसका ये कहना कि ये उसके कर्मों का फल है, ये भी स्वाभाविक है, क्योंकि उसी दिन उसने बेटा होने का फ़र्ज़ भूलकर अपने पिता से बहस की थी और जैसा कि उस छोटी लड़की ने बताया उसने अपने पिता को मारने के लिए हाथ भी उठाया था और थोड़ी देर बाद उसे मरा पाया। अपने को दोषी मानकर वो ग्लानि में डूबा हुआ था। इस सबसे एक स्वस्थ दिमाग दिखलाई देता है, दोषी दिमाग नहीं। मैंने सिर हिलाया, लेकिन कई लोग इससे भी कम सबूत मिलने पर फांसी पर लटका दिए गए हैं, होम्स। हाँ, बिल्कुल, ऐसा हुआ है और कई लोगों को गलती से लटकाया भी गया है। लेकिन अगर हम इस बारे में कुछ कर सकते हैं तो हमें क्यों नहीं करना चाहिए? अच्छा, वो युवक खुद क्या कहता है इस घटना के बारे में? मैंने पूछा। उसको चाहने वालों को उसकी बात से निराशा हुई होगी। हालाँकि एक दो बातें ऐसी हैं जिन पर मैं सोचने को मजबूर हो गया हूँ। तुम पढ़ सकते हो, यहाँ सब लिखा है। अपने बंडल से उसने अखबार की एक प्रति निकाली और मुझे वो पेज निकालकर दिखाया कि उस युवक ने उस दिन के घटनाक्रम के बारे में क्या बताया था। मैं डिब्बे के एक कोने में बैठ गया और ध्यान से सारी बात पढ़ने लगा। वो इस तरह से थी। मृतक के इकलौते बेटे मिस्टर जेम्स मैकार्थी को बुलाया गया और उसने ये गवाही दी। मैं तीन दिनों के लिए घर से बाहर ब्रिस्टल गया था और पिछले सोमवार तीन तारीख की सुबह ही लौटा था। उस वक्त मेरे पिता घर पर नहीं थे और मुझे नौकरानी ने बताया कि वो जॉन कॉब के साथ रॉस गए हुए हैं। मेरे लौटने के थोड़ी देर बाद ही मैंने उनकी गाड़ी के पहियों की आवाज़ सुनी और खिड़की से मैंने देखा कि वो उतरे और जल्दी से बाहर जाने लगे। हालाँकि मुझे नहीं पता था कि वे किस दिशा में जा रहे हैं। फिर मैंने अपनी गन निकाली और बॉसकॉम्ब पूल की तरफ़ चल पड़ा खरगोश के शिकार के लिए।
रास्ते में मुझे विलियम क्राउडर यानी गेम कीपर दिखाई दिया, जैसा उसने अपनी गवाही में बताया भी है। लेकिन उसे ये गलत फहमी हो गई कि मैं अपने पिता का पीछा कर रहा था। मुझे तो मालूम ही नहीं था कि वो मेरे आगे चल रहे हैं। पूल से करीब नब्बे मीटर की दूरी पर मैंने एक आवाज़ सुनी, कुई, जो मेरे और मेरे पिताजी के बीच एक गुप्त संकेत था। फिर मैं जल्दी से आगे बढ़ा और मैंने देखा कि वे पूल के किनारे खड़े थे। वो मुझे देखकर ताज्जुब में पड़ गए और डांट कर मुझे पूछने लगे कि मैं वहाँ क्या कर रहा था। हमारे बीच बहस छिड़ गई, गर्मा गर्मी बढ़ी और मारपीट की नौबत आ गई, क्योंकि मेरे पिता बेहद गुस्सैल थे। ये देखकर कि उनका गुस्सा काबू से बाहर हो रहा है, मैं उनको वहीं छोड़ आया और हैथरली फार्म लौट आया। मैं सौ मीटर भी नहीं गया था कि मुझे पीछे से एक भयानक चीख सुनाई पड़ी, जिसे सुनकर मैं वापस भागा। मैंने देखा कि मेरे पिता ज़मीन पर पड़े थे। उनके सिर पर भयानक चोट लगी थी। मैंने अपनी बंदूक नीचे फेंकी और उन्हें अपनी बाहों में लिया, लेकिन तभी उन्होंने अपने प्राण त्याग दिए। मैं कुछ मिनटों के लिए सकते की हालत में उनके पास बैठा रहा। फिर लॉज कीपर मिस्टर टर्नर के घर भागा मदद मांगने के लिए, क्योंकि उसी का घर सबसे पास था। जब मैं लौटा तो मैंने अपने पिता के पास किसी को नहीं देखा था। मुझे बिल्कुल नहीं मालूम कि उनको चोट कैसे लगी। वे लोकप्रिय इंसान नहीं थे, क्योंकि उनका स्वभाव रूखा और ठंडा था, लेकिन उनका कोई दुश्मन भी नहीं था। इस मामले में इससे ज़्यादा मुझे और कुछ भी नहीं मालूम। कॉरोनर और जेम्स मैकार्थी के बीच हुए सवाल जवाब। कॉरोनर, क्या मरने से पहले तुम्हारे पिता ने कुछ कहा? गवाह, उन्होंने कुछ शब्द बुदबुदाए थे, पर मुझे सिर्फ़ रैट समझ में आया। कॉरोनर, इससे तुम क्या समझे? गवाह, मेरे लिए इसका कोई मतलब नहीं निकला। मुझे लगा कि वो यूँ ही अनाप शनाप कुछ कह रहे हैं। कॉरोनर, तुम्हारी अपने पिता के साथ आखिरी बार लड़ाई किस लिए हुई थी? गवाह, मैं इसके बारे में कोई जवाब नहीं देना चाहता। कॉरोनर, मुझे खेद है कि मुझे इस बात के लिए ज़ोर देना होगा। गवाह, ये वाकई नामुमकिन है कि मैं किसी को बताऊँ। मैं सिर्फ़ ये कह सकता हूँ कि उसके बाद हुए हादसे से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। कॉरोनर, ये फैसला तो कोर्ट करेगा। मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं कि तुम्हारे जवाब देने से इनकार करने पर आइंदा की किसी भी कार्रवाई में केस तुम्हारे प्रतिकूल बैठेगा। गवाह, मुझे फिर भी इनकार करना होगा। कॉरोनर, हमें पता चला है कि कुई की पुकार तुम्हारे और तुम्हारे पिता के बीच एक आम पुकार थी। गवाह, हाँ थी। कॉरोनर, फिर ऐसा कैसे हुआ कि उसने तुमको देखने से पहले ही, बल्कि ये जाने बिना कि तुम ब्रिस्टल से लौट आए हो, ये पुकार लगाई? गवाह, कुछ उलझन में पड़कर, मुझे नहीं मालूम। जूरी, पुकार सुनकर लौटने पर क्या तुमने ऐसा कुछ नहीं देखा जिससे तुम्हारे मन में शक पैदा हो? जब तुमने अपने पिता को चोट से मरा हुआ पाया तब भी?
गवाह, कुछ खास नहीं। कॉरोनर, क्या मतलब? गवाह, मैं इतना सकपका गया था और उत्तेजित हो गया था कि मुझे अपने पिता के सिवा कुछ ध्यान नहीं था, पर फिर भी मुझे धुंधला सा याद आ रहा है कि जब मैं दौड़ा तो ज़मीन पर मेरे बाईं ओर कुछ पड़ा था। वो सलेटी रंग का कुछ था, शायद कोई कोट। जब मैं पिता के पास से उठा तो मैंने चारों ओर देखा, पर वो चीज़ उस वक्त वहाँ नहीं थी। कॉरोनर, तुम्हारा मतलब है कि तुम मदद पाने के लिए दौड़े, उससे पहले ही वो गायब हो चुकी थी। गवाह, हाँ, गायब हो गई थी। कॉरोनर, क्या तुम अंदाज लगा सकते हो कि वो क्या थी? गवाह, नहीं, पर मुझे लग रहा था कि वहाँ पर कुछ है। कॉरोनर, शरीर से कितनी दूर? गवाह, दस मीटर के लगभग। कॉरोनर, जंगल के छोर से कितनी दूर? गवाह, इतनी ही दूर। कॉरोनर, तो अगर वो हटाई गई थी तो तुम उस वक्त उससे लगभग दस मीटर की दूरी पर थे। गवाह, हाँ, पर मेरी पीठ उस तरफ थी। और इसी के साथ गवाह का बयान समाप्त हुआ। मैंने वो अनुच्छेद पढ़ते हुए कहा, कॉरोनर इस युवक मैकार्थी से बड़ी सख्ती से पेश आया है। उसने इस ओर सबका ध्यान खींचा है कि उसके पिता ने उसे देखे बिना ही क्यों पुकारा और इस बात पर कि उसने ये बताने से इनकार कर दिया कि उस दौरान उसकी अपने पिता से क्या बात हुई थी। होम्स धीरे से हंसा और सीट पर पसर गया। तुम और कॉरोनर दोनों ही उन बातों को तूल दे रहे हो जो इस युवक के पक्ष में हैं। क्या तुमको समझ में नहीं आता कि तुम ये भी कहते हो कि उसमें कल्पना शक्ति की कमी है और ये भी कि वो मनगढ़ंत कहानी बना रहा है। कल्पना शक्ति कम थी, इसलिए वो लड़ाई का कारण गढ़ नहीं पाया, जिससे जूरी को उससे सहानुभूति हो सके। कल्पना शक्ति ज़्यादा थी, अगर उसने बताया कि उसके पिता ने रैट के संबंध में कुछ कहा था और गायब हुए कपड़े की बात से भी यही लगता है। जी नहीं, मैं इस केस को इस नज़रिए से देखूँगा कि जो कुछ भी वो लड़का कह रहा है वो सही है और हम देखेंगे कि इससे हम किस नतीजे पर पहुँचते हैं। अब हम इस केस के बारे में तब तक बात नहीं करेंगे जब तक हम घटनास्थल पर पहुँच नहीं जाते। हम स्विंडन में लंच करेंगे और मैं समझता हूँ कि हम 20 मिनट में वहाँ पहुँच जाएँगे। जब आखिरकार स्ट्राउड घाटी की खूबसूरती पार करके हम अपनी मंजिल तक पहुँचे तो करीब चार बज रहे थे। रॉस एक छोटा सा सुंदर शहर था। प्लेटफॉर्म पर एक बेचैन, पतला, चालाक सा दिखने वाला आदमी हमारा इंतज़ार कर रहा था। उसके गाँव जैसे कपड़ों के बावजूद मुझे लेस्ट्रेड को पहचानने में कोई मुश्किल नहीं हुई, जो असल में स्कॉटलैंड यार्ड से था। उसके साथ हमने हेयरफोर्ड आर्म्स तक ड्राइव किया, जहाँ एक कमरा हमारे लिए पहले से ही बुक था।
चाय पीते समय लेस्ट्रेड ने बताया, मैंने एक घोड़ा गाड़ी का ऑर्डर दे दिया है। मैं तुम्हारी फुर्ती के बारे में अच्छी तरह जानता हूँ कि तुमको तब तक तसल्ली नहीं होगी जब तक तुम घटनास्थल पर नहीं पहुँच जाते। तुमने बड़ी मेहरबानी की, होम्स ने कहा, लेकिन ये बैरोमीट्रिक प्रेशर की बात है। लेस्ट्रेड चौंक पड़ा। क्या मतलब? मैं समझा नहीं। बाहर टेम्परेचर कितना है? अच्छा, उनतीस है। कोई हवा नहीं, ना आसमान में कोई बादल। मेरे पास सिगरेट से भरा केस है जो मैं पीना चाहता हूँ, और ये सोफा आमतौर पर होटलों में दिखाई देने वाले सोफों से बहुत अच्छा है। मैं नहीं समझता कि मैं आज इस घोड़ा गाड़ी का इस्तेमाल करना चाहूँगा। लेस्ट्रेड जोर से खिलखिलाकर हंस पड़ा। अच्छा, यानी जाहिर है कि अखबारों को पढ़कर तुम किसी नतीजे पर पहुँच चुके हो। ये केस बिल्कुल साफ है और इसकी जितनी छानबीन करो उतना ही और साफ होता जाता है। पर फिर भी किसी महिला को मना करना थोड़ा मुश्किल होता है, खासकर उसे जो मिलने की जिद पर अड़ी हो। उसने तुम्हारे बारे में सुन रखा है और तुम्हारी राय जानना चाहती है, जबकि मैंने उससे बार बार कहा कि ऐसा कुछ नहीं है जो होम्स कर देगा जो मैं पहले ही नहीं कर चुका हूँ। अरे ये देखो, दरवाजे पर उसकी गाड़ी आ चुकी है। वो बोल ही रहा था कि कमरे के अंदर एक इतनी खूबसूरत लड़की दाखिल हुई जितनी मैंने जिंदगी में पहले कभी नहीं देखी थी। हम लोगों पर बारी बारी से नजर डालते हुए उसकी नजर होम्स पर टिक गई और वो बोली, ओह मिस्टर sherlock holmes, मुझे कितनी खुशी हुई कि आप आ गए। मैं आपको यही बताने आई हूँ। मैं जानती हूँ कि जेम्स ने कुछ नहीं किया। मैं जानती हूँ और चाहती हूँ कि आप भी यही समझते हुए अपना काम शुरू करें। आप अपने मन में इस बात पर कभी भी शक मत होने देना। हम एक दूसरे को तब से जानते हैं जब हम छोटे बच्चे थे और मुझसे ज्यादा उसकी कमियों के बारे में और कोई नहीं जानता। उसका दिल इतना कोमल है कि वो एक मक्खी भी नहीं मार सकता। उस पर इस तरह का आरोप लगना हर उस व्यक्ति को अजीब लगेगा जो उसे वाकई अच्छी तरह जानता है। शर्लॉक होम्स ने कहा, मैं उम्मीद करता हूँ कि हम उसे बरी करवा पाएंगे, मिस टर्नर। आप मुझ पर भरोसा रख सकती हैं कि मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा। लेकिन आपने सबूत तो पढ़े होंगे, उससे आपने क्या नतीजा निकाला? क्या आपको भी उसकी गलती नजर आती है? क्या आपको नहीं लगता कि वो निर्दोष है? मैं समझता हूं ऐसा काफी संभव है, होम्स ने कहा। देखा इंस्पेक्टर, लेस्ट्रेड को विजयी भाव से देखते हुए उसने कहा, सुना तुमने? ये मुझे उम्मीद दे रहे हैं। लेस्ट्रेड ने कंधे उचका दिए। मुझे लगता है कि मेरे सहयोगी ने नतीजे पर पहुंचने में जल्दबाजी की है। बिल्कुल नहीं, लड़की ने जोर देते हुए कहा। ये बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। मैं जानती हूं कि ये सही है। जेम्स ने ऐसा कुछ नहीं किया है। जहां तक पिता से झगड़े की बात है, मुझे पक्का पता है कि वो कॉरोनर के सामने इसलिए नहीं बोल रहा है क्योंकि वो झगड़ा मेरी वजह से था।
वो कैसे? जरा खुलकर बताइए, होम्स ने पूछा। ये समय नहीं है कि मैं कुछ भी छिपाऊं। जेम्स और उसके पिता में मुझे लेकर मतभेद था। मिस्टर मैकार्थी चाहते थे कि हमारी शादी हो जाए, लेकिन जेम्स और मैं हमेशा से एक दूसरे के लिए भाई बहन का प्यार रखते थे। वो अभी बहुत कम उम्र का है और अभी उसने बहुत थोड़ी ही ज़िंदगी देखी है और वो अभी इतनी जल्दी शादी नहीं करना चाहता था, इसलिए उन दोनों के बीच अक्सर झगड़े होते रहते थे और मुझे पक्का पता है कि ये वाला झगड़ा भी इसी बात पर था। और तुम्हारे पिता, क्या वो भी इस रिश्ते के पक्ष में थे? होम्स ने पूछा। जी नहीं, वो भी इसके खिलाफ हैं। मिस्टर मैकार्थी के अलावा कोई भी इस रिश्ते के पक्ष में नहीं है। इस जानकारी के लिए शुक्रिया, होम्स ने कहा। अगर मैं कल तुम्हारे घर आऊँ तो क्या तुम्हारे पिता से मिल सकूँगा? मुझे नहीं लगता कि डॉक्टर इस बात के लिए अनुमति देंगे। डॉक्टर? हाँ, क्या आपने सुना नहीं? मेरे पिता कई सालों से बीमार हैं, लेकिन इस हादसे ने उन्हें बिल्कुल तोड़ दिया है। उन्होंने बिस्तर पकड़ लिया है और डॉक्टर का कहना है कि उनकी मानसिक स्थिति बिल्कुल टूट चुकी है। मिस्टर मैकार्थी ही एकमात्र जीवित आदमी थे जो डैड को विक्टोरिया के पुराने दिनों से जानते थे। हाँ, विक्टोरिया, ये जानकारी महत्वपूर्ण है, होम्स ने कहा। जी हाँ, विक्टोरिया की सोने की खदानों से। बिल्कुल, सोने की खदानों से, जैसे कि मुझे जानकारी है जहाँ से मिस्टर टर्नर ने अपनी दौलत कमाई थी। जी हाँ, बिल्कुल सही। शुक्रिया मिस टर्नर, आपने मेरी काफ़ी मदद की है। अगर कल आपको कोई जानकारी मिले तो प्लीज़ मुझे ज़रूर बताइएगा। इसमें तो कोई शक नहीं है कि आप जेम्स से मिलने जेल जाएँगे। अगर आप जाएँ मिस्टर होम्स तो उसे ज़रूर बताइएगा कि मैं जानती हूँ कि वो बेगुनाह है। ज़रूर मिस टर्नर। ठीक है, अब मैं चलती हूँ। डैड बहुत बीमार हैं और जब मैं उन्हें छोड़ जाती हूँ तो वे मुझे बहुत याद करते हैं। Good bye. वो कमरे से उतनी ही फुर्ती से चली गई जितनी फुर्ती से आई थी। मुझे तुम पर शर्म आ रही है होम्स, थोड़ी देर चुप रहने के बाद लेस्ट्रेड ने कहा। तुमने उसमें ऐसी उम्मीद जगाई ही क्यों जो तुम जानते हो आखिर में उसे निराश करेगी। मैं बहुत ज्यादा कोमल दिल का नहीं हूं, लेकिन फिर भी इसे तो मैं क्रूरता ही कहूंगा। मुझे लगता है कि जेम्स मैकार्थी को बेगुनाह साबित करने का रास्ता मुझे मिल गया है, होम्स ने कहा। क्या तुम्हारे पास उससे जेल में मिलने का ऑर्डर है? हाँ, लेकिन सिर्फ मेरे और तुम्हारे लिए। फिर मैं बाहर ना जाने का अपना इरादा वापस लेता हूं। क्या हमारे पास अभी वक्त है कि हियरफोर्ड की ट्रेन पकड़कर हम आज रात ही उससे मिल सकें? हाँ, अभी काफी वक्त है। तो फिर ऐसा ही करते हैं। वॉटसन, मैं सिर्फ कुछ ही घंटों के लिए बाहर रहूंगा।
मैं उनके साथ पैदल स्टेशन गया और उस छोटे से शहर की सड़कों पर घूमा और आखिर में वापस लौटकर होटल आ गया। वहाँ मैं सोफे पर लेटकर एक पीले मुखपृष्ठ वाला उपन्यास पढ़ने लगा। लेकिन जिस गहरे रहस्य को फ़िलहाल हम सुलझाने की कोशिश कर रहे थे, उसके मुकाबले इस उपन्यास की कहानी की रूपरेखा बहुत ही कमज़ोर थी और मैं बार बार कल्पना से हकीकत की दुनिया में आ जाता था। आखिर में मैंने तंग आकर उपन्यास को उठाकर फेंक दिया और पूरे ध्यान से सारे दिन की घटनाओं के बारे में सोचने लगा। मान लो इस परेशान युवक की कहानी पूरी तरह सच्ची है तो ऐसी कौन सी काली छाया पड़ी, कौन सी अनहोनी घट गई उस छोटे से वक्त के बीच जब वो अपने पिता को छोड़कर वापस आ रहा था और फिर उनकी भयानक चीखें सुनकर वापस उनके पास पहुँचा। ये बहुत ही भयानक था। भला क्या हो सकता था? क्या चोटों के निशान को देखकर मेरा डॉक्टरी अनुभव कुछ नहीं बता सकेगा? मैंने घंटी बजाई और वहाँ का स्थानीय अखबार मंगवाया, जिसमें अपराध और उसकी छानबीन की पूरी जानकारी थी। सर्जन ने अपने बयान में कहा था कि बाईं पैरिटल बोन के पोस्टीरियर थर्ड और ऑक्पिटल बोन का बायां आधा हिस्सा किसी चपटे हथियार के तेज वार से चकनाचूर हो गया था। मैंने अपने सिर पर यह जगह ढूंढी। साफ़ था कि ऐसा वार पीछे से ही किया जा सकता था। ये बात कुछ हद तक आरोपी के पक्ष में थी, क्योंकि झगड़े के वक्त वो और उसके पिता आमने सामने खड़े देखे गए थे। लेकिन फिर भी ये ज़्यादा ठोस सबूत नहीं था, क्योंकि ऐसा भी हो सकता था कि वृद्ध के पलटने के बाद पीछे से वार किया गया हो। फिर भी होम्स का ध्यान इस तरफ़ खींचने में कोई बुराई नहीं थी, और फिर मरते समय चूहे का ज़िक्र करना भी अजीब था। इसका भला क्या मतलब हो सकता था? लेकिन ये बात भी है कि ये सिर्फ़ बेकार की बकवास नहीं हो सकती। अचानक हुए वार से मरते समय आदमी ऐसा नहीं करता। ये तो समझाने की कोशिश थी कि उसकी ये हालत कैसे हुई, उसके लिए कौन जिम्मेदार था। लेकिन रैट का भला क्या मतलब हो सकता था? मैंने इसका जवाब ढूँढने के लिए अपने दिमाग पर बहुत ज़ोर डाला और फिर मुझे याद आई स्लेटी ड्रेस वाली वो घटना जो छोटे मैकार्थी ने बताई थी। अगर वो सच था तो हत्यारे से पोशाक का कोई हिस्सा, शायद ओवरकोट, भागते समय गिर गया होगा और उसने हिमाकत की और उस समय लौटा जब बेटा अपने पिता की लाश के पास घुटनों के बल बैठा था। उस समय वो हत्यारे से करीब दस मीटर की दूरी पर उसकी ओर पीठ किए हुए था। पूरी वारदात कितने रहस्यों और असंभावित घटनाओं से भरी थी। मुझे लेस्ट्रेड की राय पर शक नहीं था, लेकिन मुझे शर्लॉक होम्स की छठी इंद्रिय पर इतना भरोसा था कि मैं तब तक उम्मीद नहीं छोड़ सकता था जब तक हर नया तथ्य युवा मैकार्थी की बेगुनाही की गवाही नहीं दे देता।
जब तक होम्स लौटा तो काफ़ी देर हो चुकी थी। वो अकेला ही लौटा था क्योंकि लेस्ट्रेड शहर में ही रुक गया था। वो बैठते हुए बोला, पारा अभी भी काफ़ी ऊँचा है। ये ज़रूरी है कि घटनास्थल पर हमारे जाने से पहले बारिश ना हो जाए। दूसरी ओर ऐसा काम करने के लिए किसी को भी तरोताज़ा रहना चाहिए और लंबी यात्रा से थकने के बाद मैं ऐसा नहीं करना चाहता। मैं जेम्स मैकार्थी से मिला और उससे तुमको क्या पता चला? मैंने पूछा। कुछ नहीं। क्यों? क्या वो कुछ बता नहीं पाया? नहीं, कुछ भी नहीं। एक बार तो मुझे ऐसा लगा कि उसे मालूम है कि गुनाह किसने किया है और वो उसे छिपाने की कोशिश कर रहा है। पर अब मुझे यकीन है कि वो भी हम सबकी तरह उलझन में है। वो ज़्यादा तेज दिमाग वाला नहीं है, हालाँकि देखने में खूबसूरत है और जैसा कि मुझे लगा दिल का साफ। करीब दो साल पहले ये बेवकूफ़ ब्रिस्टल में एक बारमेड के चंगुल में फंस गया था और इसने उससे रजिस्ट्री ऑफिस में जाकर शादी कर ली थी। किसी को भी इस बारे में कुछ पता नहीं है। अगर उसके पिता को ये बात पता चल जाती तो वो तुरंत उसे घर से बाहर निकाल देता। पिछले तीन दिन उसने अपनी इसी पत्नी के साथ ब्रिस्टल में बिताए थे और उसके पिता को मालूम नहीं था कि वो कहाँ पर है। जरा इस बात पर गौर करो। ये ज़रूरी है, लेकिन बुराई से कुछ अच्छाई भी निकली है, क्योंकि जब उस बारमेड को पता चला कि वो गंभीर मुसीबत में है और शायद उसे फांसी हो जाए, तो उसने पूरी तरह से उसे छोड़ दिया और इसे पत्र लिखा कि उसका पहले से ही बरमूडा डॉकयार्ड में एक पति है, इसलिए उन दोनों के बीच अब कोई रिश्ता नहीं है। ये सब तो ठीक है, मैंने कहा, लेकिन अगर एक बार को मान भी लिया जाए कि वो बेगुनाह है तो फिर गुनहगार है कौन? आह, मैं दो मुद्दों पर तुम्हारा ध्यान खींचता हूँ, होम्स ने कहा। एक तो ये कि मरने वाले को पूल पर किसी से मिलना था और जिससे मिलना था वो उसका बेटा तो नहीं हो सकता, क्योंकि उसका बेटा तो कहीं गया हुआ था। उसे ये भी नहीं मालूम था कि वो लौटेगा कब। दूसरी बात यह है कि मृतक ने कुई कहकर पुकारा था, ये जानने से पहले ही कि उसका बेटा लौट आया है। इन्हीं दो ज़रूरी बातों पर यह केस टिका है और इन दोनों बातों के बारे में मैं आगे तभी कुछ कह पाऊंगा जब उस जगह की जांच कर लूंगा जहां कत्ल हुआ था। अगली सुबह बारिश के कोई लक्षण नहीं थे और आसमान में सूरज खिला हुआ था। नौ बजे लेस्ट्रेड गाड़ी लेकर आया और हम हैथरली फार्म और बॉसकॉम्ब पूल के लिए रवाना हो गए। गाड़ी में बैठने के बाद लेस्ट्रेड ने कहा, एक गंभीर खबर है। सुना है कि मिस्टर टर्नर इतने बीमार हैं कि उनके बचने की कोई उम्मीद नहीं है। क्या वो काफ़ी बड़ी उम्र के हैं? होम्स ने पूछा।
हैं तो करीब साठ साल के, लेकिन विलायत में रहने से उनका शरीर जर्जर हो गया है और कुछ समय से उनकी तबीयत खराब रहने लगी है। इस हादसे से भी उनके ऊपर काफ़ी बुरा असर पड़ा है। वो मैकार्थी के पुराने दोस्त हैं। मैं ये भी कहना चाहूँगा कि उनके हितैषी भी हैं, क्योंकि मैंने सुना है कि उन्होंने हैथरली फार्म बिल्कुल मुफ्त में मैकार्थी को दिया था। ओह, ये तो बहुत दिलचस्प बात है, होम्स ने कहा। खाली यही नहीं, उसने और भी सैकड़ों तरीकों से उसकी मदद की है। यहाँ सब लोग उसके एहसानों की ही बात करते हैं, लेस्ट्रेड ने बताया। अच्छा, एक बात बताओ लेस्ट्रेड, क्या तुमको ये बात चौंका नहीं रही कि ये मैकार्थी जो इतना गरीब है और जो टर्नर के एहसानों के तले दबा है, अपने बेटे पर जोर डालता है कि वो टर्नर की बेटी से शादी कर ले, जो शायद उसकी पूरी जायदाद की वारिस है, और वो भी इतने विश्वास से कि उसे प्रस्ताव रखने की देर है और उसे स्वीकार कर लिया जाएगा। ये बड़ी ही अजीब बात है, क्योंकि हम जानते हैं कि टर्नर खुद इस प्रस्ताव के खिलाफ था। उसकी बेटी ने खुद ये बात बताई है। क्या इससे तुमको कुछ समझ में नहीं आता? लेस्ट्रेड ने मेरी ओर आंख मारते हुए कहा, हम तो तर्क और नतीजों पर अटक ही गए हैं। मैं तो भाई सबूतों से ही परेशान हो जाता हूँ, बाकी बातें तो सोच भी नहीं पाता। होम्स ने थोड़ा सा चिढ़कर कहा, ठीक कह रहे हो, तुम्हें तो सबूत ही परखने में दिक्कत होती है। लेकिन फिर भी मुझे एक बात समझ में आ गई है जिसे समझना तुमको मुश्किल लग रहा था, लेस्ट्रेड ने कहा। और वो क्या है? वो ये है कि मैकार्थी सीनियर को मैकार्थी जूनियर ने ही मौत के मुंह में ढकेला था और इस सच से हटकर कोई भी ख्याल सिर्फ और सिर्फ छलावा है। होम्स ठठाकर हंस पड़ा, जैसी जिसकी समझ। और अगर मैं गलत नहीं हूं तो हमारी बाईं ओर ये हैथरली फार्म है। हाँ, यही है, लेस्ट्रेड ने बताया। और हम नीचे उतर पड़े। ये दो मंजिला काली छत वाली विशालकाय और आरामदायक इमारत थी, जिसकी धुंधली दीवारों पर सीलन के पीले धब्बे थे। बंद पर्दे और धुएं रहित चिमनियों से मनहूसियत टपक रही थी, मानो इस हादसे का उस पर बड़ा भारी बोझ हो रहा हो। हमने दरवाज़ा खटखटाया, जहां नौकरानी ने हमें वो बूट दिखाए जो उसके मालिक ने मौत के समय पहन रखे थे, और बेटे के भी एक जोड़ी बूट दिखाए। हालांकि ये वो बूट नहीं थे जो उसने हादसे के वक्त पहन रखे थे। इनको ध्यान से नापने के बाद होम्स ने आंगन में जाने की इच्छा जाहिर की, जहां से हम घुमावदार रास्तों से होते हुए बॉसकॉम्ब पुल पहुंच गए।
sherlock holmes को जब इस तरह की खुशबू मिलती तो वो बिल्कुल बदल जाता था। जो लोग उसे बेकर स्ट्रीट पर मिलते थे, वे उसे इस समय कभी नहीं पहचान पाते। वहाँ के शांत विचारक का चेहरा इस समय लाल और उत्तेजित था। उसकी भौहें तनी हुई थीं और उसकी आँखों में फौलादी चमक थी। उसका चेहरा नीचे झुका हुआ था, कंधे उचके, होंठ भिचे हुए और उसकी लंबी पतली गर्दन की नसें तनी हुई थीं। नथुने ऐसे फूले थे मानो कोई पशु शिकार पर निकला हो। उसका ध्यान केस पर इस कदर टिका हुआ था कि उसे आसपास की कोई और बात सुनाई या दिखाई नहीं दे रही थी। फुर्ती से और चुपचाप वो मैदानों से होती हुई पगडंडियों के सहारे जंगल में पहुँचा और फिर वहाँ से बॉसकॉम्ब पूल। ये गीला दलदल भरा इलाका था। पूरा जिला ही ऐसा था और रास्ते पर कई पैरों के निशान थे और घास भी रास्ते के दोनों ओर उगी थी। कभी वो जल्दी जल्दी आगे बढ़ता, कभी बुत बनकर खड़ा हो जाता और एक बार जल्दी से मैदान का चक्कर भी लगा आया। लेस्ट्रेड और मैं उसके पीछे चलते रहे। लेस्ट्रेड उसके मजाक उड़ाने के अंदाज में, जबकि मैं अपने दोस्त को गौर से देखते हुए, क्योंकि मुझे यकीन था कि उसके हर कदम के पीछे कोई ना कोई मकसद था। बॉसकॉम्ब पूल एक छोटा सा तालाब था, जिसकी चौड़ाई कोई 45 मीटर होगी। उसके उस पार खड़े जंगलों के ऊपर अमीर जमींदार के घर के लाल शिखर दिखाई पड़ रहे थे। दूसरी ओर घना जंगल था और वहीं पर कुछ जगह घास दबी हुई थी। लेस्ट्रेड ने हमें ठीक वही जगह दिखाई जहाँ लाश मिली थी और वास्तव में जमीन इतनी गीली थी कि मुझे उस चोट खाए आदमी के गिरने के सारे निशान बिल्कुल साफ दिखाई पड़ रहे थे। होम्स के लिए, जैसा कि उसके उत्सुक चेहरे और आँखों से मैं अंदाज लगा सकता था, उस चीरती दबी हुई घास में और भी कई कहानियाँ पढ़ी जा सकती थीं। जैसे कुत्ता किसी गंध के पीछे भागता है, वो भी इधर से उधर दौड़ रहा था। फिर वो मेरे साथी की ओर मुड़ा। तुम तालाब के अंदर क्यों गए थे? उसने लेस्ट्रेड से पूछा। मैंने उसके अंदर फावड़े से ढूँढने की कोशिश की थी कि शायद कोई हथियार या कोई और सबूत मिल जाए। ओहो, मेरे पास वक्त नहीं है। तुम्हारा अंदर की ओर मुड़ा हुआ बायां पांव सब जगह छपा हुआ है। कोई छछूंदर भी उसे ढूंढ लेता और घास में आकर वो निशान गायब हो गया है। उफ, ये सब कितना आसान होता अगर ये लोग भैंसों के झुंड की तरह सब और मंडराए नहीं होते। यहाँ पर लॉज कीपर अपनी पार्टी के साथ आया और लाश के इर्द गिर्द करीब दो से सवा दो मीटर की जगह ढक दी है, पर उन्हीं पैरों की ये तीन अलग पगडंडियाँ सी हैं। उसने लेंस निकाला और अपनी बरसाती पर लेट गया, जिससे उसे और साफ दिखाई दे सके। पूरे समय वो कुछ कुछ बोलता रहा, हमसे नहीं, अपने आप से।
ये जेम्स मैकार्थी के पैरों के निशान हैं। दो बार वो चल रहा था। एक बार वो इतनी तेज भागा कि उसके तलवों के गहरे निशान हैं और एड़ी करीब दिखाई ही नहीं पड़ रही है। इससे ये साबित होता है कि उसने जो कहा वो बिल्कुल सच था। फिर ये उसके पिता के पैर हैं, जब वो यहाँ चहलकदमी कर रहा था। तो फिर ये क्या है? ये तो बंदूक का परला सिरा है, जब बेटा उसकी बात सुन रहा था। और ये ये क्या दिख रहा है? दबे पैरों के निशान, मानो कोई चुपके से आ रहा हो। चौकोर से काफ़ी अलग किस्म के बूट हैं ये। ये आ रहे हैं, फिर जा रहे हैं और फिर आ रहे हैं। अरे हाँ, अपना कोट लेने। अब ये आए कहाँ से थे? यूँ ही बोलते हुए वो यहाँ से वहाँ, वहाँ से यहाँ भागता रहा। तब तक जब तक हम जंगल की सीमा और इलाके के सबसे बड़े पेड़ की छाया के नीचे नहीं आ गए। होम्स ने इसके कुछ दूर तक कुछ ढूँढने की कोशिश की और फिर चेहरे के बल लेटकर संतोष से चिल्लाया। फिर बड़ी देर तक वहीं सूखे पत्तों और टहनियों पर लोटपोट करता रहा। एक बार मुझे लगा कि वो एक लिफाफे में मिट्टी भर रहा है और अपने लेंस से न सिर्फ़ ज़मीन का बल्कि पेड़ के तने का भी मुआयना कर रहा था। जहाँ तक उसका हाथ पहुँच सकता था, वो बड़े गौर से देख रहा था। एक ऊबड़ खाबड़ सा पत्थर वहाँ काई में पड़ा था। उसने उसे बड़े ध्यान से देखा और फिर उठाकर अपने पास रख लिया। फिर वो जंगल की एक पगडंडी पर आगे बढ़ता गया, जो एक सड़क पर खुलती थी, और वहाँ से सारे सुराग मिलने बंद हो गए। अपने पुराने रूप में वापस आते हुए वो बोला, ये केस काफ़ी दिलचस्प है। मुझे लगता है कि दाईं ओर वाला ये घर लॉज के ऊपर होगा। मैं सोचता हूँ कि जाकर मोरान से बात करूँ और शायद एक नोट लिखूं। ये करके हम लंच के लिए चलेंगे। तुम लोग कैब के पास पहुंचो, मैं अभी वहाँ तुमसे मिलता हूँ। दस मिनट में हमें अपनी कैब मिली और हम वापस रॉस आ गए। होम्स के पास अब भी वो पत्थर था जो वो जंगल से लाया था। उसे लेस्ट्रेड के सामने रखते हुए वो बोला, तुम्हें जानकर खुशी होगी लेस्ट्रेड कि हत्या इस पत्थर से की गई थी। लेकिन मुझे तो इस पर कोई निशान नहीं दिखाई दे रहे। निशान है ही नहीं। फिर तुम्हें कैसे पता? इसके नीचे घास उग रही थी। ये वहाँ पर कुछ ही दिनों से पड़ा था। ये कहाँ से लिया गया था, ऐसी कोई जगह वहाँ दिखाई नहीं पड़ रही थी। इससे वे जख्म बनाए जा सकते हैं। किसी और हथियार का कोई निशान मिला ही नहीं है। और हत्यारा? वो एक लंबा आदमी है, बाएँ हाथ से काम करने वाला, दाएँ पैर से लंगड़ाता है, मोटे तलवे वाले बूट और सलेटी कोट पहनता है, इंडियन सिगार पीता है, सिगार होल्डर रखता है और जेब में बिना धार की छुरी रखता है। और भी कई सुराग हैं, लेकिन हमारी खोज के लिए इतने काफ़ी हैं। लेस्ट्रेड हंस पड़ा।
मैं तुम्हारी इन बातों से कतई सहमत नहीं हो सकता। तुम्हारे सबूत और धारणाएँ ठीक हैं, लेकिन हमें सख्त ब्रिटिश जूरी का सामना करना होता है। कोई बात नहीं, होम्स ने शांत भाव से जवाब दिया। तुम अपने तरीके से काम करो, मैं अपने तरीके से करता हूँ। आज दोपहर को मैं व्यस्त रहूँगा और शाम की ट्रेन से लंदन पहुँच जाऊँगा। और केस को अधूरा छोड़ दोगे? नहीं, केस को खत्म कर दूँगा। और रहस्य सुलझ गया है। तो अपराधी कौन है? जिस सज्जन के बारे में अभी मैंने तुम्हें बताया। लेकिन वो है कौन? ये ढूंढना मुश्किल नहीं होगा। इस इलाके की आबादी ज़्यादा नहीं है। लेस्ट्रेड ने कंधे उचका दिए। देखो, मैं एक प्रैक्टिकल आदमी हूँ और मुझे इस इलाके में बाएँ हाथ से काम करने वाले, नकली टांग वाले आदमी को ढूंढते फिरते रहने का कोई शौक नहीं है। मैं पूरे स्कॉटलैंड यार्ड के मज़ाक का पात्र नहीं बनना चाहता। ठीक है, कोई बात नहीं। मैंने तुम्हें मौका दिया। अगर तुम नहीं लेना चाहते तो तुम्हारी मर्ज़ी, होम्स ने धीरे से कहा। ये तुम्हारा लॉज आ गया। गुड बाय। जाने से पहले मैं तुम्हें चिट्ठी लिखूँगा। लेस्ट्रेड को छोड़ने के बाद हम अपने होटल लौट आए, जहाँ मेज पर लंच सजा हुआ था। होम्स के चेहरे पर दुख की छाया थी और वो अपने ख्यालों में डूबा था, जैसे किसी कश्मकश की स्थिति में हो। मेज साफ़ होने के बाद उसने कहा, देखो वॉटसन, तुम इस कुर्सी पर बैठो, मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूँ। मुझे तुम्हारी राय चाहिए। देखो, इस केस में जेम्स मैकार्थी की दो बातों ने हमें चौंकाया था। हालाँकि उनसे मैं उसके पक्ष में हो गया था और तुम उसके खिलाफ। एक बात तो ये थी कि उसको देखने से पहले ही उसके पिता ने कुई कहकर पुकारा था। दूसरी बात थी कि मरते समय उसने किसी रैट का ज़िक्र किया था। तुम जानते हो कि उसने कुछ शब्द बड़बड़ाए थे, लेकिन बेटे को सिर्फ़ इतना ही समझ में आया। इन्हीं दोनों बातों पर हमारी खोज टिकी है और हमें इन्हीं के सहारे आगे बढ़ना है। हम शुरुआत ये मानकर करते हैं कि लड़के ने जो कुछ भी कहा वो सच था। फिर ये कुई का क्या चक्कर था? ये तो साफ़ है कि वो पुकार बेटे के लिए नहीं थी, होम्स ने मुझे समझाते हुए कहा। बाप की जानकारी में तो बेटा ब्रिस्टल में था। ये तो सिर्फ़ एक इत्तेफाक था कि उसने ये पुकार सुन ली। इस कुई से वो उसको बुला रहा था जिससे उसे इस जगह पर मिलना था। मैंने पता लगाया है, ये कुई एक ऑस्ट्रेलियन पुकार है और ऑस्ट्रेलिया में रहने वाले लोग इसका अक्सर प्रयोग करते हैं। इससे ये अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि बॉसकॉम्ब पूल पर मैकार्थी उस दिन किसी ऐसे व्यक्ति से मिलना चाहता था जिसका संबंध ऑस्ट्रेलिया से है।
और ये रैट का क्या मसला था? मैंने पूछा। होम्स ने अपनी जेब से मुड़ा हुआ एक कागज़ निकाला और उसे मेज पर बिछा दिया। ये विक्टोरिया की कॉलोनी का नक्शा है। मैंने कल तार द्वारा इसे ब्रिस्टल से मंगवाया था। उसने नक्शे के एक हिस्से पर हाथ रख दिया और फिर मुझसे बोला, तुम इस शब्द को कैसे पढ़ोगे? मैंने पढ़ा, अ रैट। और अब इतना कहकर उसने अपना हाथ हटा लिया। बैलारैट। बिल्कुल। उस आदमी ने यही शब्द बोला था, लेकिन बेटे को सिर्फ़ आखिरी हिस्सा रैट सुनाई दिया। वो दरअसल अपने हत्यारे का नाम बताना चाह रहा था कि बेला रैट का अमुक अमुक आदमी। ये तो बड़ी ही हैरानी की बात है, मैंने कहा। और ये बिल्कुल साफ़ भी है। और अब ये देखो, सलेटी रंग का कपड़ा वो तीसरी जानकारी थी जो हमें बेटे ने दी थी। ये भी पक्की बात है। अब हमें ये पक्की जानकारी है कि स्लेटी कोट पहनने वाला बेलारेट का ऑस्ट्रेलियन व्यक्ति ही हत्यारा है। हाँ, बिल्कुल, मैंने कहा। और वो आदमी इस वक्त इलाके में ही अपने घर पर है, क्योंकि पुल तक पहुँचने का रास्ता या तो फार्म से है या जागीर से होकर, जहाँ बाहर का कोई अजनबी नहीं आ जा सकता। बिल्कुल ठीक कहा तुमने, मैंने कहा। और फिर हमारे आज के अनुभव देखो। ज़मीन को बारीकी से देखने पर मुझे वो छोटे छोटे सुराग मिले जो मैंने उस गधे लेस्ट्रेड को बताए थे हत्यारे के व्यक्तित्व के बारे में। लेकिन तुमने वो सुराग ढूंढे कैसे? मैंने पूछा। तुम्हें तो मेरा तरीका मालूम ही है, वो छोटी छोटी बातों पर गौर करने पर टिका है। मैंने जवाब दिया, हाँ, मैं जानता हूँ, तुम उसके कदम की लंबाई से उसके कद का अंदाज़ा लगा सकते हो, उसके जूते भी अपनी छाप छोड़ते हैं। हाँ, और उसके जूते तो बहुत अलग तरह के थे। लेकिन उसके लंगड़ेपन के बारे में तुमने कैसे अंदाज़ा लगाया? उसके दाएँ पैर की छाप बाएँ पैर की छाप से हर जगह हल्की दिखाई दे रही थी, क्योंकि उसके ऊपर वज़न कम पड़ रहा था। क्यों? क्योंकि वो लंगड़ाता था, वो लंगड़ा था। और वो बाएँ हाथ का इस्तेमाल करने वाली बात? सर्जन ने छानबीन के दौरान जख्म के बारे में जो बताया था उससे तुम भी चौंक गए थे। वार बिल्कुल पीछे से किया गया था, लेकिन बाईं तरफ़ था। अब अगर वो बाएँ हाथ का प्रयोग नहीं करता तो ऐसा कैसे हो सकता था? पिता और बेटे के बीच हो रही बहस के दौरान वो उस पेड़ के पीछे खड़ा था। वहाँ उसने सिगार भी पिया था। मुझे वहाँ पर सिगार की राख मिली और तंबाकू की राख पर मुझे खास जानकारी होने की वजह से मैं बता सकता हूँ कि वो इंडियन सिगार था। तुम तो जानते ही हो कि मैंने इस पर काफ़ी अध्ययन किया है और 140 अलग तरह की पाइप, सिगार और सिगरेट की राख पर लेख लिखा है। राख ढूंढ निकालने पर मैंने इधर उधर देखा और काई में मुझे उसका टुकड़ा पड़ा मिल गया जहाँ उसने उसे फेंका था। वो इंडियन सिगार ही था जैसा रॉटरडैम में बनाया जाता है।
और सिगरेट होल्डर वाली बात? मैंने देख लिया था कि उसका सिरा उसने मुँह में नहीं लिया था, जिसका सीधा सा मतलब है कि वो होल्डर का इस्तेमाल करता था। उसका सिरा मुँह से नहीं काटा गया था, लेकिन चीरा गया था। ये चीरा ज़्यादा स्पष्ट नहीं था, इससे मुझे पता चला कि उसने कोई कम धार वाला चाकू इस्तेमाल किया था। मैंने प्रभावित होते हुए कहा, होम्स, तुमने इस आदमी के इर्द गिर्द ऐसा जाल डाला है जिसमें से वो निकल नहीं सकता, और तुमने सचमुच एक बेगुनाह की जान बचाई है। तुमने वो फंदा ही काट दिया है जिससे वो फांसी पर चढ़ने वाला था। मैं साफ समझ पा रहा हूँ कि हत्यारा कौन है। तभी होटल के वेटर ने हमारे सिटिंग रूम का दरवाज़ा खोलकर एक मेहमान को अंदर लाते हुए कहा, मिस्टर जॉन टर्नर आपसे मिलने आए हैं। अंदर आने वाला व्यक्ति अजीब और असरदार था। उसकी धीमी लंगड़ाती चाल और झुके हुए कंधे दिखा रहे थे कि वो कमज़ोर है, लेकिन फिर भी उसके कठोर नाक नक्श बता रहे थे कि उसका शरीर और चरित्र काफ़ी मजबूत थे। उसकी उलझी दाढ़ी, काले सफ़ेद बाल और घनी भौहों से वो काफ़ी प्रभावशाली दिखाई दे रहा था, लेकिन उसका चेहरा बिल्कुल सफ़ेद पड़ा हुआ था। उसके नथुनों के कोनों पर नीलापन था। मैं पहली नज़र में ही समझ गया कि उसे किसी गंभीर बीमारी ने जकड़ रखा है। होम्स ने कोमलता से कहा, प्लीज़ सोफे पर बैठ जाइए। आपको मेरा नोट मिला? जी हाँ, लॉज कीपर ने मुझे लाकर दिया था। तुमने कहा था कि तुम बेकार की चर्चा से बचने के लिए मुझसे यहाँ मिलना चाहते हो, उस व्यक्ति ने कहा। जी हाँ, होम्स ने कहा, मुझे लगा कि अगर मैं आपके घर तक जाऊंगा तो लोग बातें बनाएंगे। उसने थकी आंखों से मेरे दोस्त को हताशा से देखा। तुम मुझसे क्यों मिलना चाहते थे? होम्स ने एक गहरी नज़र उस पर डाली जिसका अर्थ वो तुरंत समझ गया और उसके कंधे थोड़े और झुक गए। मुझे मैकार्थी के बारे में सब मालूम है। होम्स की ये बात सुनकर बुजुर्ग ने अपना चेहरा हाथों में छुपा लिया। वो कमज़ोर स्वर में बोला, लेकिन मैं उस युवक को नुकसान नहीं होने देता। अगर केस उसके खिलाफ जाता तो मैं खुद सामने आकर कबूल कर लेता। ये सुनकर मुझे खुशी हुई, होम्स ने गंभीरता से कहा। मैं तो अभी ही सामने आ गया होता अगर मुझे अपनी बेटी की फिक्र नहीं होती। उसका दिल टूट जाता। उसका दिल तब भी टूटेगा जब वो ये सुनेगी कि मुझे बंदी बना लिया गया है। हो सकता है इसकी नौबत ही ना आए, होम्स ने कहा। लेकिन ऐसा कैसे संभव है? उसने पूछा। देखिए, मैं कोई सरकारी एजेंट नहीं हूं। मुझे पता है कि आपकी बेटी की इच्छा थी कि मैं यहां आऊं और मैं उसकी इच्छा पूरी कर रहा हूं, लेकिन जेम्स मैकार्थी को रिहा तो करवाना ही पड़ेगा।
बुजुर्ग टर्नर ने कहा, मैं मरने वाला हूँ, मुझे सालों से डायबिटीज़ है। मेरे डॉक्टर का कहना है कि इसमें शक है कि मैं एक महीने भी और जिंदा रह पाऊंगा या नहीं, लेकिन मैं अपने घर में मरना चाहता हूँ, जेल में नहीं। होम्स अपनी जगह से खड़ा हुआ और हाथ में कलम लेकर अपनी मेज़ पर कागज़ों के बंडल के सामने बैठ गया। फिर बोला, आप हमें बस पूरी तरह सच सच बताएं, मैं सारा बयान लिख लेता हूँ। आप इस पर दस्तखत करेंगे और मैं और वॉटसन उसके गवाह बनेंगे। फिर आखिरी समय पर मैं जेम्स मैकार्थी को बचाने के लिए इसे पेश करूंगा। मैं वादा करता हूं कि जब तक बहुत ही ज़रूरी नहीं होगा तब तक मैं इसे पेश नहीं करूंगा। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बुजुर्ग ने कहा। तब तक शायद मैं जिंदा भी नहीं रहूंगा, इसलिए मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन मैं अपनी बेटी को इस सदमे से दूर रखना चाहता हूँ। अब मैं सारी बात आपको साफ साफ बताता हूँ। इस किस्से की शुरुआत बहुत समय पहले हुई थी, लेकिन मुझे पूरी बात कहने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तुम इस मृतक मैकार्थी को नहीं जानते। वो शैतान का दूसरा रूप था। मैं बिल्कुल सच कह रहा हूँ। पिछले बीस सालों से उसने अपना शिकंजा मुझ पर कसा हुआ था। मेरी जिंदगी तबाह करके रख दी थी। पहले मैं आपको ये बता दूं कि मैं उसके चंगुल में फंसा कैसे। ये बात साठ के दशक की है। हम लोग खदानों में काम करते थे। उस वक्त मैं जवान था, खून गरम था और बेपरवाह, कुछ भी करने को तैयार। मैं बुरी सोहबत में पड़ गया और मुझे शराब और जुए की लत पड़ गई। अपने इन शौकों को पूरा करने के लिए मैं आखिर में लुटेरा बन गया। हम छह लोग थे और हम बेखौफ लोगों को लूटने लगे। मैंने अपना नाम ब्लैक जैक ऑफ बेलारेट रख लिया और अब भी उस इलाके में हम लोगों को बेलारेट गैंग के नाम से जाना जाता है। एक बार बेलारेट से मेलबोर्न एक सरकारी खजाना ले जाया जा रहा था, जिसमें काफ़ी मात्रा में सोना था। हमने घात लगाकर रक्षक दल पर हमला कर दिया। उसमें छह सिपाही थे और हम भी छह थे, इसलिए मामला टक्कर का था। लेकिन हमने पहले ही धावे में चार सिपाही ढेर कर दिए। लेकिन जब तक खजाना हमारे हाथ लगा, हमारे भी तीन साथी मारे जा चुके थे। मैंने वैगन ड्राइवर के सिर पर पिस्तौल रखी, जो यही मैकार्थी था। काश मैंने उसी दिन अपनी पिस्तौल चला दी होती, लेकिन मैंने इसे छोड़ दिया, जबकि मैंने इसकी दुष्ट आंखों को अपने चेहरे पर गड़ा देख लिया था, मानो वो मेरे चेहरे की बारीकियों को रटने की कोशिश कर रहा हो। हम सोना लेकर फरार हो गए, अमीर हो गए और बिना शक पैदा किए इंग्लैंड खिसक गए। वहां मैं अपने पुराने मित्रों से अलग हो गया और मैंने ठान लिया कि अब से शरीफों की तरह सम्मानजनक जिंदगी बिताऊंगा।
मैंने यहाँ ये जागीर खरीद ली जो उस वक्त बिकाऊ थी और मैंने सोचा कि मैं अपनी दौलत से भले काम करूँगा जिससे वो सारे पाप धुल सकें जिनसे मैंने दौलत कमाई थी। मैंने शादी भी की। मेरी पत्नी जवानी में ही चल बसी थी। वो नन्ही सी एलिस को मेरे पास छोड़ गई। जब वो बच्ची ही थी, तब भी उसके छोटे छोटे हाथ मानो मुझे सही रास्ता दिखाते थे। दूसरे शब्दों में, मैं पूरी तरह बदल चुका था और अपने पिछले पापों को धोने की कोशिश कर रहा था। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन तभी अचानक मैकार्थी ने मेरी ज़िंदगी में फिर से प्रवेश किया। मैं किसी निवेश के सिलसिले में शहर गया था। वहाँ रीजेंट स्ट्रीट पर यह मुझे मिला। ना इसकी पीठ पर शर्ट थी, ना पैरों में जूते। मेरा हाथ पकड़ते हुए वो बोला, तुम मुझे मिल गए जैक। अब हम दोनों परिवार की तरह रहेंगे। हम दो जने हैं, मैं और मेरा बेटा, और तुम हमें अपने साथ रखोगे। अगर तुम नहीं रखते तो कोई बात नहीं। इंग्लैंड एक कानून पसंद देश है और हर जगह पुलिस तैनात है। इस बात के बाद मेरे पास करने के लिए कुछ नहीं था। इस तरह वे लोग वेस्ट कंट्री आ गए। बिना कोई किराया दिए मेरी सबसे अच्छी ज़मीन पर रहने लगे। मेरे लिए कहीं भी चैन नहीं था, ना शांति, ना मैं भूल पा रहा था। मैं जहाँ भी मुड़ता, उसका धूर्त मुस्कुराता चेहरा मेरे पास होता। एलिस के बड़े होने पर यह डर और परेशानी और भी बढ़ गई, क्योंकि वो समझ गया था कि पुलिस से ज़्यादा डर मुझे अपनी बीती ज़िंदगी का पता एलिस को चल जाने का है। उसे जो चाहिए वो मिल जाना चाहिए, और जो भी वो माँगता मैं बिना सवाल पूछे उसे दे देता। ज़मीन, दौलत, जायदाद। और आखिर में उसने वो मांग लिया जो मैं नहीं दे सकता था, और वो थी एलिस। असल में उसका बेटा बड़ा हो गया था और मेरी बेटी भी, और मेरे खराब स्वास्थ्य के बारे में सबको मालूम था। उसे ये अच्छा मौका दिखाई दिया कि उसका बेटा मेरी जायदाद का वारिस बन जाए, लेकिन इस बात पर मैं अड़ गया। मैं नहीं चाहता था कि उसका गंदा खून मेरे खून से मिले। हालाँकि मुझे उसका लड़का नापसंद नहीं था, लेकिन पिता का खून तो उसमें था ही, और मेरे लिए इतना ही काफ़ी था। मैं अपनी बात पर अड़ा रहा। मैकार्थी ने मुझे धमकी दी। मैंने उसे उकसाया। उसने मुझे पूल पर इस बारे में बातचीत करने के लिए बुलाया। जब मैं वहाँ पहुँचा तो मैंने देखा कि वो अपने बेटे से बात कर रहा है, इसलिए मैंने एक सिगार सुलगाया और बेटे के जाने के इंतज़ार में पेड़ के पीछे छिप गया। लेकिन जब मैंने उसकी बातें सुनी तो मेरे अंदर जितना कड़वापन था वो सब बाहर आ गया। वो अपने बेटे को उकसा रहा था कि मेरी बेटी से शादी कर ले, मानो मेरी बेटी सड़क चलती बाजारू औरत हो और उसकी राय कोई मायने ही नहीं रखती हो। मैं ये सोचकर पागल हो गया कि मैं और जो मुझे सबसे प्रिय है वो दोनों ऐसे आदमी की जकड़ में हैं। क्या मैं इस डोर को तोड़ नहीं सकता?
मैं तो खुद ही मरने वाला और हताश हूँ, हालाँकि मेरा दिमाग साफ है और शरीर मजबूत। मैं जानता था कि मेरी किस्मत का फैसला तो हो गया है, पर मेरी बीती कहानी और मेरी बेटी, ये दोनों को ही बचाया जा सकता था, अगर किसी तरह मैं इस बदजुबान को चुप कर सकूँ तो। और मैंने वही किया मिस्टर होम्स। अगर मुझे फिर से करना पड़े तो मैं फिर से करूँगा। हालाँकि मैंने गहरा पाप किया है, इसके लिए मैंने काफ़ी सज़ा भी भुगती है। मैं ये बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था कि मेरी बेटी भी उसी जाल में फंस जाए जिसमें मैं फंसा हुआ था। उसको मारते समय मुझे उतना ही पछतावा हुआ जितना किसी पशु या पक्षी को मारने पर होता। उसकी चीख से उसका बेटा लौट आया, लेकिन मुझे जंगल में छुप जाना था। हालाँकि मुझे अपना कोट लेने के लिए लौटना पड़ा जो भागते समय मुझसे गिर गया था। उस दिन जो कुछ भी हुआ उसकी सच्ची कहानी यही है। होम्स ने गंभीर स्वर में कहा, देखिए, ये मेरे हाथ में तो नहीं है कि मैं आपका फैसला कर सकूँ, लेकिन मैं उम्मीद करता हूँ कि हमें ऐसा करने की नौबत ना आए। मैं भी यही चाहता हूँ। और तुम क्या करना चाहते हो? आपकी तबीयत देखते हुए कुछ भी नहीं। ये तो आप जानते ही हैं कि जल्दी ही आपको उस अदालत में जवाब देना होगा जो दुनिया की अदालत से बहुत बड़ी है। मैं आपका कबूलनामा अपने पास रखूंगा और अगर मैकार्थी को सज़ा होती है तो मुझे मजबूरन इसका इस्तेमाल करना होगा। अगर ऐसा नहीं हुआ तो ये किसी भी इंसान की नज़र में कभी नहीं आएगा। आपका रहस्य, चाहे आप जीवित रहें या नहीं, हमारे पास हमेशा सुरक्षित रहेगा। तो ठीक है, अलविदा, बुजुर्ग ने गंभीरता से कहा। ईश्वर करे कि जब तुम्हारी मृत्यु आए तो तुम लोग भी शांति से मरो, क्योंकि तुम लोगों ने मुझे शांति से मरने का मौका दिया है। फिर उसकी विशाल काया कांपती हुई धीरे धीरे कमरे के बाहर चली गई। केस से जेम्स मैकार्थी बरी हो गया, क्योंकि होम्स ने कई बातों पर आपत्ति उठाई थी और बचाव के पक्ष में उसने कोर्ट में कई दलीलें पेश की थी। बूढ़ा टर्नर हमसे मिलने के बाद सात महीनों तक जीवित रहा, लेकिन अब वो मर चुका है और ये मुमकिन है कि बेटा और बेटी आपस में खुशी खुशी रहते हैं, उस काले बादल से अनजान जो कभी उनके ऊपर मंडराया था। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी इसके बारे में अपनी राय मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्द ही एक और कहानी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।